हमने कितने बार अपने माता-पिता को कहते हुए ये सुना है कि भोजन बरबाद मत करो, तुम देवताओं का अपमान कर रहे हो। वो ना केवल हमारे पेट को भढ़ने का काम करता है, बलकि हमारे विकास के लिए पोशन परान करता है। हिंदू धर्म में ये माननेता है कि हम जो बोजन ग्रहन करते हैं उसमें भी एक देवी का रूप है जो हमारे जीवन में अन्य देती है वे है देवी अन्य पूर्णा नमस्कार दर्शको अब सब का स्वागत है हमारे चैनल इंदियार माइथोलोजिकल टेल्स में आज के प्रसंग में हम देवी अन्य पूर्णा के बारे में जानेंगे देवी अन्य पूर्णा को हिंदू देवी पार्वती का अप्तार गहा जाता है जो शक्ति के कई रूपों में से एक है यहाँ अन्न का अर्थ है खाना और पूर्ण का अर्थ है पूरी तरह से भड़ा हुआ पुरानों में विस्तार अनुसार एक दिन भगवान शिव और उनकी पतली पारवती भौतिक दुनिया के बारे में बहस में पढ़ गे शिव ने कहा कि भौतिक दुनिया के सब कुछ सिर्फ एक भ्रह्म है प्रकृति वो भी एक भ्रह्म है जिसमें भोजन भी शामिल है यहाँ कुछ भी स्थाई नहीं है यहाँ पल आता है और चला जाता है यहाँ तक कि भोजन में सिर्फ एक माया है मा पार्वती जो भोजन साइज सभी भौतिक चीजों की जननी है वे ये बात सुनकर बहुत क्रोधित हो गई तभी मा पार्वती बोली अगर मैं सिर्फ भ्रह्म हूँ तो देखते हैं आप और बाकी दुनिया मेरे बिना कैसे रहते है ये कहकर माता पार्वती अद्रिश्य हो गई उनके लापता होने से ब्रह्मार में हाहाकार मच गया समय स्थिर हो गया तो तो परिवत्तन रुखसा गया धर्ती बंजर हो गई और बयानक सुखा पढ़ने लगा आकाश, पाताल और धर्ती तीनों लोगों में भोजन उपलब नहीं था देवता और मनुष्य भोग से तरपने लगे अंत्र में भगवान विश्णु ने महादेव से कहा कि मैंने सुना है कि काशी में एक महिला ने लोगों के लिए भोजन दान करना शुरू किया है फिर भगवान शिव भोजन के भिख्षा मांगने के लिए काशी गए वहाँ पहुचके एक दृष्य देखके वह अचंबित रह गए उन्होंने देखा कि रिसुई का धेवबाल उनकी पत्नी पार्वती कर रहे थी जो देवी अन्यपुन्या की रूप में थी तब भगवान शिव ने मादा को कहा कि उन्होंने भोतित दुनिया के महत्वत को महसूस किया है ये एक आत्मा है जिसे केवल भ्रम की तरह खारिज नहीं किया जा सकता अंत में देवी पार्वती मुस्कुराई और भगवान शिव को अपने हातों से परोसा उस समय से देवी पार्वती को देवी अन्यपुन्या की रूप में पूजा जाता है और पोशन की देवी को प्रसने करने के लिए भव्व अन्यपुन्या पूजा की जाती है कुछ धार्मिक ग्रंथों में देवी अन्यपूर्णा की प्रतीमा का वर्णन एक युवा देवी के रूप में किया गया है जिसमें देवी के तीन नेत्रे है और उनके मस्तक पर अर्दरजंदर शुशोबित है उनके एक भुजा में स्वादिष्ट पूजन से भड़े बरतन है और दूसरे भुजा में बिवन्य रतनों से शुशोबित एक चमच है वही उनके अन्य दो हाथ अभय मुद्रा एवं बरद मुद्रा में है उन्हें सुनेरे गैनों के साथ चितरित किया गया है जो एक सिंगासन पर बैठी हुई है बारा नसी की मंदिर में अन्यपूर्णा देवी की एक स्वाण की मूर्ति है जो दिवाली के अगले दिन अर्थात अन्यकुट मौटसप पर वर्षय में केबल एक ही बार सार्वजनिक दर्शन के लिए दिखाई जाती है अन्य दिनों में अन्यपूर्णा मंदिर के गर्व ग्रिह में देवी की एक पितल की मूर्ति प्रतिश्चित की जाती है स्थानिय लोगों की ये धार्णा है कि काशी की रानी देवी अन्यपूर्णा ये सुनिश्चित करती है कि उनके भक्त फूखे न रहे COVID-19 के भायंकर पडिनाम के वज़े से हम लोगों में से बहुत लोग ऐसे है जो अन्यके एक दाने के लिए तरस रहे है हम माता अन्यपूर्णा से ये कामना करते है कि माता हम सब के घर में अपनी कृपादिष्टी बनाये रखे इस संसार में ऐसा कोई ना हो जो इनके छाया से बंचित रहे और साथ ही धन्यवाद करते हैं उन सब लोगों को जिन्होंने इस मुश्किल समय में आगे आकर लोगों की मदद की